नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ Suresh Shrimali. आपको और आपके परिवार को नवरात्रि के इस पावन पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। प्रिय साथियों, एक बार जरूर बोलिए जय माता दी। नौ कन्याओं का पूजन है विशेष, लेकिन कैसे करें आज जानेंगे। किस उम्र की कन्याओं को करवाएँ भोजन और इन चीजों का रखें विशेष ख्याल, होगा आपका कल्याण। यह सब कुछ आज हम बात करेंगे। प्रिय साथियों, रविवार 22 अक्टूबर के आश्विन शुक्ल पक्ष की दुर्गा अष्टमी है। शारदीय नवरात्रि Navratri में यह दिन सर्वाधिक शुभ और विशेष महत्वपूर्ण है। इस दिन नौ कन्याओं की पूजा का विधान है। इनकी नौ देवियों के रूप में आदर और सत्कार करना चाहिए। अपनी परंपरा के अनुसार कुछ लोग नवरात्रि की अष्टमी को तथा कुछ लोग नवमी को मां दुर्गा की विशेष पूजा और हवन करने के बाद kanya पूजन करते हैं। नवरात्रि की महाअष्टमी 22 अक्टूबर और महानवमी तिथि 23 अक्टूबर को है। अष्टमी तिथि पर मां दुर्गा की आठवीं शक्ति महागौरी और नवमी तिथि को मां सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। इन तिथियों पर बेहद शुभ योग भी बन रहे हैं, जिससे इस दिन का महत्व और भी बढ़ जाता है। मेरे प्रिय साथियों, 22 अक्टूबर को सर्वार्थ सिद्धि यानी सभी कार्यों के लिए स्वयं सिद्ध मुहूर्त है। साथ ही इस दिन पराक्रम योग, बुधादित्य और धृति योग बन रहा है। 23 अक्टूबर को बुधादित्य योग, पराक्रम योग और एक नया शूल योग बन रहा है और उसके साथ सर्वार्थ सिद्धि योग का संयोग भी है। अष्टमी तिथि पर kanya पूजन के लिए श्रेष्ठ मुहूर्त नोट कर लीजिए। सुबह दस बजकर पंद्रह मिनट से दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा और इसके बाद दोपहर को दो से तीन तक रहेगा। फिर नवमी तिथि पर सुबह दस बजकर पंद्रह मिनट से ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट तक और इसके बाद दोपहर में चार से छह बजे तक रहेगा। प्रिय साथियों, दो से लेकर नौ वर्ष की आयु की कन्याओं का ही पूजन हो तथा साथ में एक बटुक भी, यानी कि नौ कन्याओं के साथ एक बटुक रूप बालक लड़का अवश्य होना चाहिए, क्योंकि मां की पूजा भैरव पूजा के बिना अधूरी है। इसी प्रकार kanya पूजन में भी एक बटुक होना अनिवार्य है। दो वर्ष की कन्या को कुंवारी, तीन वर्ष की कन्या को त्रिमूर्ति, चार वर्ष की कन्या को कल्याणी, पाँच वर्ष की कन्या को रोहिणी, छह वर्ष की कन्या को कालिका, सात वर्ष की कन्या को शांभवी तथा आठ वर्ष की कन्या को सुभद्रा कहा जाता है। नौ कन्याओं को मां के रूप में यानी शैलपुत्री, ब्रह्मचारिणी, चंद्रघंटा, कुष्मांडा, स्कंद माता, कात्यायनी, कालरात्रि, महागौरी तथा माता सिद्धिदात्री जानकर उनका पूजन करने से दुख और दरिद्रता का नाश होता है। मां शत्रुओं का क्षय तथा भक्तों की आयु, धन तथा बल में वृद्धि करती है। अब कैसे करना चाहिए कन्या पूजन? सबसे पहले कन्याओं के पैर धोकर उनके मस्तक पर रौली कुमकुम और चावल से टीका लगाकर हाथ में मौली बांधें। पुष्प तथा पुष्पों की माला समर्पित करके कन्याओं को चुनरी ओढ़ाकर हलवा, पूड़ी, चना तथा दक्षिणा देकर श्रद्धा पूर्वक प्रणाम करें। त्रिमूर्ति कन्या का पूजन करने से धर्म, अर्थ, काम की पूर्ति होती है। धन धान्य का आगमन होता है तथा पुत्र, पौत्र आदि की वृद्धि होती है। जो राजा विद्या, विजय, राज्य तथा सुख की कामना करते हों, उसे सभी कन्याएँ, सभी कामनाएँ प्रदान करने वाली कल्याणी कन्या का पूजन करना चाहिए। शत्रुओं के नहीं, शत्रुता का नाश करने के लिए भक्ति पूर्वक काली का कन्या का पूजन करना चाहिए। सम्मोहन तथा दुख दारिद्र्य के नाश तथा संग्राम में विजय के लिए शांभवी कन्या की पूजा करनी चाहिए। साधक अपने मनोरथ की सिद्धि के लिए सुभद्रा की सदा पूजा करें तथा रोग नाश के निमित्त रोहिणी की विधिवत पूजा अर्चना करें। यदि आस्था पूर्ण है, विश्वास है, देवी दुर्गा के प्रति समर्पण भाव है, निष्ठा है, मन तन चिंतन में निर्मलता है, तो निश्चित समझें कि आपकी मनोकामना नवरात्रि में पूर्ण होने वाली है। जरूर बोलिए जय माता दी। आपको और आपके परिवार को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आपके सभी मनोरथ पूर्ण हो, सारी मनोकामना पूर्ण हो, ऐसी मैं मां दुर्गा से प्रार्थना करता हूं। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।